हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी science classes में। हम लोगों ने पिछले वीडियो में parallelogram की जितनी सारी प्रॉपर्टीज़ थी उसके बारे में पढ़ा था। आइए उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस सॉल्व करते हैं इस वीडियो में। तो सबसे पहले क्वेश्चन फर्स्ट गिवन कर रखा है, in given figure A B C D is a parallelogram in which angle D C B 75 degree and angle A D B 65 degree, then angle A B D is equal to, मतलब यहाँ से एंगल ए बी डी जो है ये वाला, ये किसके इक्वल होगा ये पूछा है आपसे। तो angle A B D equal, अब यहाँ से देखें तो क्या हमने क्या पढ़ा था, इन parallelogram में अपोजिट वर्टेक्स के एंगल क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो जब ये वर्टेक्स सी पे एंगल 75 गिवन है तो इसके जस्ट अपोजिट वर्टेक्स ए पर भी एंगल कितना 75 डिग्री ही बनेगा। अब ओवरऑल यदि हम इस डायगोनल डी बी की बात करें तो ये क्या कर रहा है, इस parallelogram को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दे रहा है। तो यहाँ से एक ट्रायंगल आपको मिला होगा ए डी बी, और हमें ये पता है कि ओवरऑल ट्रायंगल के जो इंटीरियर एंगल का सम होता है वो कितना होता है, 180 डिग्री। तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, angle A plus angle B plus angle D equal to कितना, 180 डिग्री। अब एंगल ए भी गिवन कर रखा है, एंगल डी भी गिवन कर रखा है, सिर्फ एंगल बी हमें फाइंड करना है। तो angle A 75 plus angle B हमें फाइंड करना है, प्लस एंगल डी कितना है 65 इक्वल टू 180। अब ये 75 और 65 ऐड कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, 140 plus angle B equal to 180 degree. अब ये प्लस का है, इधर शिफ्ट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का। तो यहाँ से angle B equal to 180 minus 140 करेंगे तो एंगल बी की वैल्यू कितनी निकल के आ जाएगी, 40 डिग्री। तो जो ये एंगल बी है ये कितना हो जाएगा, 40 डिग्री। अब parallelogram में क्या ट्रांसवर्सल ये लाइन ही तो है क्या, क्योंकि ये पैरेलल लाइंस है। तो यहाँ से जब ये transversal line as a diagonal work करेगी तो इसके अल्टरनेट क्या एंगल होंगे, इक्वल होंगे। मतलब जो एंगल ये होगा वही एंगल ये होगा, सिमिलरली जो एंगल ये फॉर्म होगा वही एंगल ये फॉर्म होगा। तो बाय अल्टरनेट प्रॉपर्टी से हम कह सकते हैं कि angle बी डी सी जो होगा वो इक्वल किसके होगा, एंगल ए बी डी के। तो अब यहाँ से आप डायरेक्टली कह सकते हैं ये भी एंगल कितना 40 डिग्री का ही फॉर्म होगा। तो आपसे पूछा गया था angle A B D equal किसके होगा, तो एंगल ए बी डी किसके इक्वल है, एंगल बी डी सी के। तो अब यहाँ से आप लिख सकते हैं कि एंगल किसके इक्वल होगा, बी डी सी के, बी डी सी के। बात करते हैं अगले क्वेश्चन नंबर की। गिवन कर रखा है the area of parallelogram A B C D is 300 centimetre square, the distance between A B and C D is 20 centimetre and the distance between B C and A D is 30 centimetre. What is perimeter of parallelogram? आपके पास एक parallelogram है ए बी सी और डी। अब जो ए बी और डी सी के बीच की जो डिस्टेंस है, अब डिस्टेंस ये जो साइड है इसको मायने नहीं रखेगा, डिस्टेंस मतलब इसके बीच का ये जो परपेंडिकुलर होगा, मतलब हाइट। तो ये पहली क्या गिवन कर रखी है, इस 20 सेंटीमीटर। तो हमने मान लिया कि ए ई पॉइंट पे मिल रही है और 90 डिग्री पे बाइसेक्ट कर रही है, मतलब इंटरसेक्ट कर रही है, तो इसकी जो लेंथ है वो 20 सेंटीमीटर है। सिमिलरली आगे क्या बताया है, distance between BC and AD, BC और एडी की बात की गई है, तो इसके बीच की जो डिस्टेंस है तो एक इस पे हम क्या परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, तो ये इसकी जो डिस्टेंस गिवन कर रखी वो कितनी है, 30 सेंटीमीटर। और ओवरऑल इस parallelogram का एरिया कितना दे रखा है, एरिया कितना है, 300 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो अब यहाँ से इसका पेरीमीटर फाइंड करना, तो सबसे पहले हमें इसकी साइड्स तो पता होनी चाहिए कि आखिरकार साइड्स क्या होंगी। जब तक साइड नहीं पता होंगी तब तक आप इसका पेरीमीटर नहीं फाइंड कर सकते। तो आइए इसकी हाइट गिवन कर रखी है, तो हम सबसे पहले यदि हम डीसी को बेस मान लें तो एरिया parallelogram क्या था, बी इंटू एच, मतलब बेस इंटू हाइट, और ये दे कितना रखा है, 300 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब यहाँ से यदि हम बेस डीसी को मान लें, डीसी मल्टीप्लाइड बाई हाइट क्या है, 20 सेंटीमीटर, तो 20 सेंटीमीटर इक्वल टू कितना हो जाएगा, 300 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब ये मल्टीप्लाइड में है, इधर जाकर के डिवाइड कर देगा, तो अब DC is equal to क्या निकल के आ जाएगा, 300 सेंटीमीटर स्क्वायर अपॉन 20 सेंटीमीटर। अब यहाँ से जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना DC हमारा निकल के आ जाएगा, 15 सेंटीमीटर। तो ये जो DC ओवरऑल था, बेस जब आपने DC को माना तो ये कितना निकल के आ गया, 15 सेंटीमीटर। सिमिलरली वैसे ही केस में जब हम बेस मान लें BC को, तो इस पे परपेंडिकुलर क्या दिख रहा है आपको, A, हमने इसको पॉइंट H मान लिया, तो AH क्या है, इसकी हाइट है। तो इस कंपैरिजन में अब क्या इसका एरिया निकलेगा, बेस BC मान लेती हैं मल्टीप्लाइड बाय हाइट क्या हो जाएगी एच ए, और ये कितना गिवन कितना है 30 सेंटीमीटर, तो 30 इक्वल टू क्या होगा 300 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब यहाँ से ये 30 उधर जाकर के क्या अर्थ कर देगा, डिवाइड, तो यहाँ से BC इक्वल टू क्या निकल के आएगा 300 सेंटीमीटर स्क्वायर अपॉन 30 सेंटीमीटर। इसको जब सिंप्लीफाई करोगे तो BC कितना निकल आएगा 10 सेंटीमीटर। साइड कितनी निकल आई 10 सेंटीमीटर। अपोजिट साइड्स इक्वल रहती हैं parallelogram में, तो ये 10, ये भी 10, ये 15, तो ये भी 15। अब आपको क्या करना है, पेरीमीटर पता करना था, तो पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या था, टू ए प्लस बी। अब ए हमने इसको मान लिया तो ये बी हो जाएगा, तो यहाँ से पुट कर देंगे, ए कितना हो जाएगा 15 प्लस बी कितना 10, 15 10 25, तो 2 मल्टीप्लाइड बाई 25 इक्वल कितना हो जाएगा 50 सेंटीमीटर। बात करते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की। गिवन कर रखा है in parallelogram A B C D A L and C M perpendicular to C D and A D respectively, जहां पर ए एल 20 सेंटीमीटर और सी डी की length 18 centimetre and C M, C M की जो है लेंथ 15 सेंटीमीटर दे रखी है। Then find the area and perimeter of parallelogram. अब यहां से देखें तो ये ए एल जो है ये क्या परपेंडिकुलर की भी लेंथ गिवन है और एक जो डी सी हमारी लेंथ है इस ओवरऑल parallelogram की वो गिवन कर रखी है। तो यदि हम डी सी को बेस मान लें तो इस पे परपेंडिकुलर क्या है हमारा ए एल, तो इस कंपैरिजन में है तो हम इस ओवरऑल parallelogram का एरिया निकाल सकते हैं। क्या एरिया क्या होता है, बी इंटू एच। तो आप पुट कर लीजिए क्या हो जाएगा, बी क्या हमने मान लिया डीसी, डीसी है कितना 18 सेंटीमीटर, मल्टीप्लाइड बाई और ए एल कितना गिवन कर रखा है, 20 सेंटीमीटर, तो 20 सेंटीमीटर। अब ओवरऑल कैलकुलेट करेंगे तो कितना हो जाएगा, 0 यहाँ पे कैरी कर लेंगे, और 18 टू जा कितना होता है, 36, तो 36 ये सेंटीमीटर में था तो सेंटीमीटर स्क्वायर में एरिया निकल आ जाएगा। तो ओवरऑल इस parallelogram का एरिया कितना निकल के आ गया, 360 सेंटीमीटर। लेकिन अभी तो हमें यदि इसका पेरीमीटर पता करना है तो इसकी ये भी तो साइड हमें कंफर्म होनी चाहिए, क्योंकि जब तक ये साइड नहीं पता चलेगी तो हमें ये भी साइड नहीं पता चलेगी। अब ये 18 था तो ये तो 18 होगा ही होगा। तो अब यदि हम इसके कंपैरिजन में ओवरऑल एरिया तो हमें पता है, तो इसके कंपैरिजन में यदि हम बेस ए डी को मान लें तो इस पे परपेंडिकुलर क्या ड्रॉ है, एम सी, और परपेंडिकुलर एम सी की तो लेंथ गिवन ही कर रखी है। तो हम इस कंपैरिजन में यदि एरिया निकालें तो बेस क्या हो जाएगा हमारा, A D, A D multiplied by M C की वैल्यू कितनी है, 15 centimetre, equal to area same, क्योंकि जो एरिया इस एंगल से आएगा वही एरिया तो इसका बेस मान करके आएगा, तो एरिया कितना, 360 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब ये 15 सेंटीमीटर है, उधर जाकर के क्या कर देगा, डिवाइड कर देगा, तो ए डी इक्वल टू कितना हो जाएगा, 36 0 सेंटीमीटर अपॉन 15 सेंटीमीटर। अब इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो 15 टू जा कितना हो जाएगा, 36 रिमेनिंग बचेगा, तो 60 हो जाएगा, तो 15 फोर जा कितना हो जाएगा, 60, तो 24 सेंटीमीटर। तो ए डी की लेंथ क्या आ जाएगी, 24 सेंटीमीटर। अब यदि ए डी की लेंथ 24 सेंटीमीटर आ जाएगी तो ये भी 24 सेंटीमीटर होगी। अब देखिए आपको चारों साइड्स पता चल गई, तो अब आसानी से आप इसका पेरीमीटर भी फाइंड कर सकते हैं। एरिया तो आपका पहले ही निकल आया था, तो पेरीमीटर क्या था, टू ए प्लस बी, इस फॉर्मूले में पुट कर दीजिए, ये क्या था, पेरीमीटर। तो अब टू ए कितना है, 18, बेस मान लेते हैं तो कितना, 18 प्लस बी कितना है, 24। अब 18 और 24 को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, 8 4 12 का 2, 1 कैरी 2 1 3 1 4, 42 मल्टीप्लाइड बाई 2। अब इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो 42 जा कितना होता है, 84, तो 84 सेंटीमीटर। तो ओवरऑल पेरीमीटर इस parallelogram का कितना आ जाएगा, 84 सेंटीमीटर। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की। गिवन कर रखा है two adjacent angle of a parallelogram one such that two third of the other, find the smallest angle. तो हमने क्या पढ़ा था, parallelogram के केस में जो दो एडजेसेंट एंगल होते हैं उनका सम कितना होता है 180 डिग्री। तो अब यहाँ पे वन एंगल जो गिवन है उसका जो दूसरा एंगल है वो क्या है, टू थर्ड है। तो सपोज हमने मान लिया इसका जो लार्जेस्ट एंगल है वो हमने एक्स मान लिया, तो अब जो स्मॉलेस्ट एंगल होगा वो क्या होगा, उस एक्स का टू थर्ड होगा। तो हम कह सकते हैं ये एंगल क्या होगा, टू एक्स अपॉन थ्री, मतलब ये एक्स था तो एक्स का, एक्स का टू थर्ड कितना होगा, एक्स की मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना, टू एक्स अपॉन थ्री ही तो होगा। तो इन एंगल का सम कितना होगा, 180 डिग्री, क्योंकि एडजेसेंट एंगल का सम कितना 180 डिग्री। तो यहां से हम ये लिख सकते थे कि angle B plus angle C equal to कितना 180 डिग्री ही तो होना चाहिए, क्योंकि एंगल सी का एडजेसेंट एंगल क्या हो, बी। इसके कंपैरिजन में देखिए तो इसका ये भी क्या हो जाए, एडजेसेंट एंगल ही तो होगा, लेकिन हमने इन दोनों को मान लिया। तो अब यहां से इनका सम क्या गिवन कर रखा, एंगल बी है तो वो कितना two x by three plus angle C कितना है x equal to one eighty degree. अब हमें क्या करना है, इन दोनों को पहले, अब यहाँ पे देखें तो जब एलसीएम लेंगे तो यहाँ पे वन होगा तो थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा थ्री एक्स। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं two x plus three x upon three equal to one eighty degree. अब ये थ्री क्या है, डिवाइड में है, इधर जाकर के क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई में। तो यहां से आप क्या लिख सकते हैं, two x plus three x मतलब five x equal to one eighty multiplied by three, इधर आकर के क्या मल्टीप्लाई कर लेगा। तो अब यहां से क्या करिए, फाइव एक्स, एक्स को ही तो हमें फाइंड करना है, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा one eighty multiplied by three upon five. अब जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यहां से x कितना निकल के आएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री बचेगा थर्टी हो जाएगा, और फाइव सिक्स जा तो ये थर्टी सिक्स टाइम, और थर्टी सिक्स थ्री जा कितना होता है, थर्टी सिक्स टू जा सेवेंटी टू, थर्टी थ्री जा कितना हो जाएगा वन जीरो एट, तो वन जीरो एट। तो इसका जो लार्जेस्ट एंगल होगा मतलब ये एंगल कितना हो जाएगा वन जीरो एट डिग्री, और हमें तो स्मॉलेस्ट एंगल पूछा है तो आप इस वाले वैल्यू में पुट कर दीजिए। तो कितना था टू मल्टीप्लाइड बाई एक्स कितना आया वन जीरो एट अपॉन कितना थ्री, अब थ्री से क्या करिए, इसको सिंप्लीफाई कर दीजिए तो तीन तीन नौ और एक बचेगा तो थ्री सिक्स जा एटीन, तो thirty six, thirty six to जा कितना हो जाएगा सेवेंटी टू, तो स्मॉलेस्ट एंगल कितना आ जाएगा सेवेंटी टू डिग्री। तो स्मॉलेस्ट एंगल आपका बी था, तो ये कितना आ जाएगा सेवेंटी टू डिग्री और लार्जेस्ट एंगल वन जीरो एट हो जाएगा। इस तरीके से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं parallelogram के केसेस में। आप इन क्वेश्चंस को तो सॉल्व करेंगे ही करेंगे, प्लस उसके साथ साथ आपके बुक की एक्सरसाइज में गिवन कर रखे होंगे उनको आप अच्छे से सॉल्व करिए। फिर भी यदि कोई समस्या आती है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक प्रोवाइड है, उस पर बेझिझक क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, उसका तुरंत आपको सोल्यूशन प्रोवाइड किया जाएगा। और हाँ, ये वीडियो अच्छे से समझ में आ रहा हो, चीज़ें अच्छे से क्लियर हो रही हो तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें और अपने रिश्तेदारों को भी शेयर करें, जिससे क्या उनको भी इस फ्री ऑफ कंटेंट का फ़ायदा मिल सके। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करवाइए और सब्सक्राइब करवाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।